चलिए आज हम लोग चलते हैं क्लास ट्वेल्थ के मैथ पढ़ना स्टार्ट करते हैं। डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग पिछले क्लास में यानी कि पिछले वीडियोज़ में 5.7 का ऑलरेडी पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो अब हम लोग ट्वेल्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट को पढ़ते हैं और एक्सरसाइज हम लोग पढ़ेंगे 5.8 का। सबसे पहले सीखेंगे थ्योरी, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग 5.8 को एक्सरसाइज से पहले, जैसा कि सभी एक्सरसाइज से पहले आप जानते ही हैं कि हम लोग थ्योरी को करते हैं, तो 5.8 का जो एक्सरसाइज है तो अब हम लोग उसका पहले हम लोग करेंगे थ्योरी, क्योंकि थ्योरी अगर समझ में आएगा तभी हम लोग का जितना भी है वो सभी सारा कुछ समझ में आएगा। तो चलिए 5.8 का थ्योरी पढ़ते हैं। तो ये देखिए 5.8 का एक्सरसाइज 5.8 का थ्योरी है और थ्योरी में हम लोग टॉपिक बनाए हैं Rolles theorem. क्या बनाया है इसको? Rolles theorem. अब Rolles theorem में जो एरो देकर लिखे हैं, ये लिखे हैं कि एनी फंक्शन, कोई फंक्शन रहेगा y बराबर f of x is said to be verified Rolle's theorem, यानी कि उसको हम लोग वेरीफाइड Rolles theorem तभी कहेंगे theorem in interval a b, यानी कि आ, अगर इंटरवल दिया रहेगा ए टू बी, कब? जब एफ ए बराबर f a is equal to f b, और दूसरा बोलता है first we find f dash x then find c using f dash c equal to zero and c does c belongs to a b. आप ध्यान दीजिए इन चीज़ों को कि Rolles theorem एक थ्योरम होता है जिसका नाम ही है Rolles theorem, ठीक है। अब इसको वेरीफाई कराने के लिए कुछ कंडीशन है। अगर सवाल कोई पूछेगा कि Rolles theorem को वेरीफाई करो, ठीक है, तो आप Rolles theorem के बारे में बढ़िया से सीखिए कि कोई भी फंक्शन y बराबर रहेगा, जैसे मान लिया कि रहेगा y बराबर two x square plus four x plus three, ठीक है। मान लिया कि कोई भी y बराबर दिया रहेगा किस में, x में फंक्शन दिया रहेगा, ठीक है, is said to be verified Rolle's theorem, यानी कि Rolles theorem को तभी वेरीफाइड करेगा जब उसका जो वैल्यू है वो ए और बी के इंटरवल के बीच में आना चाहिए। जैसे मान लिया रहेगा कि ये y का वैल्यू सवाल दिया रहेगा और कॉमा करके एक इंटरवल रहेगा कि दो से चार लेना है। इसका मतलब हुआ कि पहले वाला हो गया ए का मान और बाद वाला हो गया बी का मान, यानी कि इंटरवल में जो कुछ भी रहेगा उसमें पहले वाला हो जाएगा ए का मान और दूसरा वाला हो जाएगा बी का मान, ठीक है।
तो इस तरीके से आप यहाँ पे ये लिखना, लिखिएगा कि कब होगा वेरीफाई, इफ पहला कंडीशन क्या, एफ ए जो है एफ बी के बराबर होना चाहिए, यानी कि एफ एक्स बराबर रहेगा तो मान लिया जाए कि एफ ऑफ ए रखेंगे, यानी कि एक्स के जगह पे आप ए रखिएगा और एक्स के जगह पे बी रखिएगा, ठीक है। तो अगर ये इसका वैल्यू, अगर इसका वैल्यू वैल्यू दोनों इक्वल होना चाहिए, यानी कि देखिए रो Rolles theorem में हम क्या बात सीखे कि एफ ए का वैल्यू एफ बी के वैल्यू के बराबर होना चाहिए, ये पहला कंडीशन है। और दूसरा कंडीशन क्या बोलता है, first we find f dash x. अच्छा, एफ डैश एक्स का मतलब क्या होता है, एफ डैश एक्स का मतलब होता है डी वाई बटा डी एक्स, ठीक है। अब डी वाई बटा डी एक्स भी निकालना है, then find c using f dash c equal to zero. यानी कि हम एक एग्जाम्पल के तौर पे क्वेश्चन लेकर आपको यहाँ से समझाना चाह रहे हैं। जैसे मान लिया कि एक क्वेश्चन रहेगा सिंपल, क्या रहेगा, तो x square plus two x. देखिए सवाल रहेगा, इफ एग्जाम्पल में लिख लीजिएगा कि एफ एक्स का वैल्यू दिया हुआ है कितना भाई, तो x square plus two x, x square plus two x minus eight, minus eight, ठीक है, और यहाँ पे दिया रहेगा माइनस फोर से टू। देखिए हम लोग Rolles theorem को वेरीफाई करने के लिए बोल रहे हैं, यानी कि क्वेश्चन लिखा हुआ रहेगा कि इफ या फिर prove that, prove that verify या verify prove that Rolles theorem, ऐसा बोलेगा कि Rolles theorem को प्रूव करो या फिर वेरीफाई करो। सवाल क्या बोला कि रूल्स Rolles theorem को वेरीफाई करो या फिर प्रूफ करो। सवाल में एफ एक्स का वैल्यू दे दिया कितना कितना के बीच में, माइनस फोर और टू के बीच में। तो Rolles theorem कब वेरीफाई करता है जरा देखिए, पहला तब वेरीफाई करेगा जब एफ ए का मान एफ बी के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ जब भी सॉल्यूशन में लिखेंगे तो लिखेंगे कि here, here ए का वैल्यू कितना है, here ए का वैल्यू हो गया इंटरवल में माइनस फोर, तो यहाँ लिख देंगे माइनस फोर। और बी का वैल्यू कितना हो गया, तो बी का वैल्यू हो गया यहाँ पे टू। क्यों? क्योंकि जो पहले वाला वैल्यू दिया रहता है वो हो जाता है ए का मान, और जो बाद वाला रहता होता रहता है वो हो जाता है बी का मान। तो ए का वैल्यू माइनस चार हो गया और बी का वैल्यू दो हो गया, ठीक है। तो अब ए का वैल्यू माइनस फोर हो गया और बी का वैल्यू माइनस टू हो गया, तब यहाँ से आप एफ ए निकालिए। एफ ए का मतलब कितना, तो एफ माइनस फोर, ठीक है। तो ये माइनस फोर किस में रखेंगे, चूँकि एफ एक्स का value x square plus two x minus eight है, तो एक्स के जगह पे आप रखिए माइनस चार का square plus two into x के जगह पे रखेंगे माइनस चार, तो कितना हो जाएगा माइनस एट। तो कुल मिलाकर कितना हो जाएगा, माइनस चार का स्क्वायर सोलह और माइनस में आठ और ये माइनस में आठ, तो ये हो जाएगा जीरो।
देख पा रहे होंगे, जब आप x के जगह पे माइनस चार रखे तो कितना आ रहा है? ज़ीरो। अब आप उसी तरीके से सॉल्व करके एफ़ बी का वैल्यू निकालिए, यानी कि अब आप यहाँ से निकालिए एफ़ बी। क्यों? क्योंकि Rolles theorem में अभी हम लोग पढ़े हैं, क्या पढ़े हैं जरा दिखा देते हैं कि एफ ए का वैल्यू एफ बी के बराबर होना चाहिए, यानी कि Rolles theorem को प्रूव करने के लिए या फिर Rolles theorem को वेरीफाई करने के लिए दो कंडीशन होना बहुत ज़रूरी है। पहला कौन सा कंडीशन? कि एफ ए बराबर एफ बी होना चाहिए। ये तो हम लोग को सबसे पहले समझना चाहिए। अगर एफ ए एफ बी बराबर आता है तभी हम दूसरा काम करेंगे। अगर मान लिया जाए कि एफ ए और एफ बी बराबर हो भी नहीं किया, तो जब बराबर नहीं हुआ तो हम लोग यहीं से Rolles theorem डिसवेरीफाई हो गया, प्रूफ कभी नहीं होगा, क्योंकि दोनों ही चीज़ चाहिए। तो पहला एफ ए और एफ बी जीरो होना चाहिए, एफ ए और एफ बी बराबर होना चाहिए। जैसे एफ एफ ए का वैल्यू अभी हम लोग का कितना आया, जीरो। उसी तरीके से अब एफ बी का भी वैल्यू अगर हमें जीरो आता है तभी हम लोग आगे का काम करेंगे। तो देखिए यहाँ ए का वैल्यू कैसे पता चला, इंटरवल को देकर, इसको बोलते हैं इंटरवल, ठीक है। अगर सवाल में ऐसा कहीं देगा कि माइनस चार से दो, आठ और चार दिया रहेगा, तो जो सबसे पहले आएगा वो हो जाएगा ए का मान और जो बाद में रहेगा वो बी का मान। तो अब एफ ऑफ बी का मतलब एफ ऑफ टू, ठीक है, एफ टू निकालेंगे यहाँ पे, क्यों? क्योंकि बी का वैल्यू टू है। तो जब बी का वैल्यू टू है तो आप देखिए जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पे क्या रखेंगे, टू। तो टू का square plus two into two minus eight, x जहाँ जहाँ था वहाँ पे टू रख दिए, तो दो का स्क्वायर चार प्लस चार माइनस आठ, तो यहाँ हो जाएगा जीरो, ठीक है। यहाँ लिखिएगा चूंकि एफ ए का वैल्यू कितना आ गया, एफ बी के बराबर हो गया, ठीक है, देख पा रहे हो ना, जीरो आया जीरो आया, यानी कि पहला जो दोनों कंडीशन होना चाहिए था जिसमें हम लोगों को आ गया, जब आ गया तो फिर हम क्या करेंगे, अब दूसरा चीज को सीखेंगे। दूसरा क्या बोल रहे हैं कि हमें एफ डैश एक्स निकालना है। तो अब एफ डैश एक्स यानी कि पहला जब बराबर हो गया तभी दूसरा वाला भी आना चाहिए, यानी कि दोनों वेरीफाई करेगा तभी Rolles theorem हम लोग का प्रूफ होगा। तो आप जरा Rolles theorem को अच्छे से समझिए कि Rolles theorem में क्या क्या देगा। तो y बराबर एफ एक्स देगा, मतलब कोई भी समीकरण देगा x में, और इंटरवल जरूर देगा, जैसे ए बी, ये इंटरवल होना जरूरी है, इस सवाल में यहाँ तक देगा। और फिर बोलेगा कि Rolles theorem को वेरीफाई करो। तो Rolles theorem को कभी वेरीफाई करेंगे, जब एफ ए का मान एफ बी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ एफ ए का वैल्यू एफ बी के बराबर हो जाएगा तब आप दूसरा काम करना है। जैसे कि अभी हम एग्जाम्पल में दिखा रहे थे कि एफ ए का वैल्यू एफ बी का वैल्यू के जीरो आ गया था। तो दूसरा जो बोल रहा है वो ये बोल रहा है कि आप एफ डैश एक्स निकालिए। अब एफ डैश एक्स का मतलब क्या होता है, तो एक बार डिफ्रेंसिएशन करना। एफ डैश एक्स का मतलब हुआ एक बार डिफ्रेंसिएशन करना। तो चलिए अभी तक के आपको हम दिखाते हैं।
चूँकि इतना कर लिए हम लोग, एक सवाल था जिसको वेरीफाई करना था Rolles theorem को, तो ए और बी का मान यहाँ से देख के निकाल लिए, एफ ए और एफ बी का मान निकाल लिए, जीरो जीरो आ गया। अब लिखेंगे नाउ, चूँकि एफ डैश एक्स का वैल्यू कितना दिया है सवाल में, यहाँ देखिए x square plus two x minus आठ, x square plus two x minus sorry x square plus two x minus eight. अब इसी से निकालना है एफ डैश एक्स, यानी कि जो सवाल आपको दिया रहेगा उसको आपको एक बार डिफ्रेंशिएशन करना है। तो जरा अब हम लोग को आइडिया लग गया होगा तो इसको हम लोग मन में डिफ्रेंशिएशन करते हैं। एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन कितना होगा, तो टू एक्स होगा, आप चाहे तो कर भी सकते हैं क्योंकि पावर टू है तो पहले आ गया और एक्स के पावर एक हो गया, प्लस टू एक्स का कितना डिफ्रेंशिएशन होगा तो ओनली टू होगा क्योंकि एक्स का तो वन हो जाएगा और माइनस आठ का जीरो। तो एफ डैश एक्स का वैल्यू कितना आया, टू एक्स प्लस टू, ठीक है। अब एफ डैश एक्स का वैल्यू आया तो अब आपको क्या करना है, एफ डैश एक्स जितना आएगा उससे आप निकालना है, इसलिए अब आप एफ डैश एक्स के जगह पे आप एफ डैश सी रखिए, ऐसा रूल नियम बोल रहा है। देखिए रूल नियम फिर से दिखा देते हैं कि दूसरा रूल क्या बोलता है, पहला तो बराबर होना चाहिए, दूसरा बोल रहा है first we find f dash x, ये भी हम लोग फाइंड आउट कर लिए, एफ डैश एक्स का मतलब एक बार differentiation, then find c using f dash c बराबर जीरो। अब क्या करना है, जैसे एफ डैश एक्स निकालें इतना आया तो एफ डैश सी करना है, तो सिंपल है, एफ डैश एक्स में यहाँ पे एक्स आया है तो एफ डैश सी में टू सी प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। फिर लिखेंगे अगेन, अगेन में क्या करना है, इस बार एक फार्मूला का यूज करना है, एफ डैश सी बराबर जीरो का फार्मूला यूज करना है, ठीक है। अब इस फार्मूला का यूज करके सी का वैल्यू निकालना है, तो अब हम एफ डैश एक्स का मतलब एक बार डिफ्रेंशिएशन कर लीजिए, अब एक बार डिफ्रेंशिएशन करके जो आएगा तो उसको सी के टर्म में लिख देना है, एक्स की जगह पे सी लगाना है, तो एफ डैश सी हो जाएगा। तो यहाँ एक्स था तो यहाँ सी कर दिए, तो अब एफ डैश सी का value two c plus two बराबर में कितना, जीरो, तो यहाँ से सी का मान निकालना है, तो टू सी बराबर कितना, माइनस टू, इसलिए सी बराबर कितना हो गया, माइनस एक, दो से इधर डिवाइड करेंगे तो अगर ये सी का वैल्यू दोनों इंटरवल के बीच में आ गया, यानी कि माइनस चार से लेकर दो के बीच में आ गया, तब हम बोलेंगे कि हम लोगों का Rolles theorem verified हुआ। यानी कि हम लोग का जो दो सिचुएशन है ना, कौन कौन सा सिचुएशन Rolles theorem को वेरीफाई करने के लिए, एनी फंक्शन y बराबर f of x is said to be verified Rolle's theorem is in interval a b if, कब कब, जब एफ ए बराबर एफ बी हो जाए, तो ये वाला तो हो ही गया है। दूसरा क्या था, first we find f dash x, हमें एफ डैश एक्स निकालना था, हम वो भी निकालें, उसको फिर एफ डैश सी करना है और फिर एफ डैश सी बराबर जीरो का फार्मूला का यूज करके सी का मान निकालना है।
अगर सी का वैल्यू ए और बी के बीच में आता है तब ये वेरीफाई होता है। तो यहाँ पे देखिए सवाल, अब जरा सवाल और दोनों आंसर दिखाते हैं आपको। तो यहाँ से आप एफ डैश सी का तो वैल्यू निकाल लिए, एफ डैश सी बराबर जीरो का यूज करके। अब सी का वैल्यू जितना निकला, अब आपको चेक कर, करना है कि माइनस वन जो है वो माइनस चार और दो के बीच में आता है। ये चीज़ अगर नहीं आता है, जैसे मान लिया जाए कि दो जो है कभी पाँच और छः के बीच में आएगा, चाहे पाँच सात के बीच में आएगा, नहीं आएगा। तो अगर ऐसा आता, जैसे सी का वैल्यू टू आ जाता और इंटरवल पाँच सात दिया रहता, तो क्या दो जो है पाँच और सात के बीच में कभी आ सकता है? कभी नहीं आ सकता है। दो जो है पाँच सात के बीच में कभी नहीं आ सकता है, इसलिए हम इसको काट देंगे, ठीक है। और जब ये कट गया तो यहाँ पे लिख देंगे कि not verified, verified Rolle's theorem, ठीक है। लेकिन आप यहाँ पे ये चीज़ देखिए कि हमें सी का वैल्यू कितना आया है, माइनस एक, और जब सी का वैल्यू माइनस एक दिया है तो माइनस एक क्या माइनस चार और दो के बीच में आता है? तो बिल्कुल आता है। जब आता है तो इसको काटना नहीं है, क्योंकि इसका मतलब ये हुआ कि आता है, ठीक है, बीच में आता है। और जब इसको काट देंगे तो इसका मतलब होता है कि वो बीच में नहीं आता है। जैसे दो जो है पाँच और सात के बीच में नहीं आता है, इसलिए हम इसको काट दिए। समझ में आ रहे हैं आप, समझ पा रहे होंगे आप। तो इस तरह से यहाँ पे आप अच्छे से समझिए कि माइनस वन जो है माइनस चार और दो के बीच में आता है, इसलिए लिख देंगे so it is verified Rolle's theorem, ठीक है। तो आप बढ़िया से Rolles theorem को समझिए, क्योंकि 5.8 एक्सरसाइज में ना दो गो थ्योरम है, Rolles theorem है और एक है L M V T, Lagrange mean value theorem. तो एक एल एम वी टी है और एक आर टी है, बोले तो आर टी मतलब Rolles theorem और एक है L M V T, L M V T मतलब लैग्रेंज मीन वैल्यू थ्योरम। तो आज हम लोग Rolles theorem को पढ़ें, और Rolles theorem जो है आपको प्रैक्टिस करने का चीज़ है कि आप इन चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो। और बात रहा कि इसको चेक करने का तरीका, तो आप पहले जो है थ्योरी में लिख लीजिएगा यहाँ से Rolles theorem से, जो थ्योरी है एक्सरसाइज 5.8 का, फर्स्ट एरो दीजिएगा Rolles theorem के अंतर्गत। एनी फंक्शन y बराबर f of x is said to be verified Rolle's theorem in interval a to a to b if, पहला सिचुएशन कब, जब एफ ए एफ बी बराबर होना चाहिए, ये पहला है कंडीशन, तभी Rolles theorem verify होगा। दूसरा है first we find f dash x then find c using f dash c बराबर जीरो। इसका मतलब ये बोल रहा है कि जो एफ एक्स दिया रहेगा यहाँ पे, उसका आपको क्या करना है, एक बार डिफ्रेंसिएशन करना है। डिफ्रेंसिएशन करके जो आएगा उसके जगह पे सी रखना है, एफ डैश सी। फिर एफ डैश सी बराबर जीरो का फार्मूला यूज करके सी का मान निकालना है। अगर ये सी का मान ए और बी के बीच में आता है, सी का मान ए और बी के बीच में आता है, ए और बी का बीच का मतलब क्या कि इस इंटरवल के बीच में आता है, तब ये वेरीफाइड हो जाएगा। जैसा कि हम फिर से समझाना चाह रहे हैं कि एक क्वेश्चन दिया हुआ था, ये देख पा रहे होंगे, प्रूव that Rolles theorem, ये सवाल बोल रहा है। प्रूव that या फिर वेरीफाई that बोला सकता है, तो लैंग्वेज से कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। एफ एक्स का वैल्यू दे दिया x square plus two x minus eight, कितना कितना इंटर, इंटरवल, तो माइनस चार और दो का इंटरवल था। इसमें आप सबसे पहले चुनिए कि ए और बी का वैल्यू क्या होगा। तो जो इंटरवल में सबसे पहले, ये इसको प-, इसको बोलते हैं इंटरवल, जो ब्रैकेट में दिया रहता है ना, इसी को इंटरवल कहते हैं। जो सबसे पहले दिया रहेगा तो उसको हम लोग बोलेंगे ए का वैल्यू, और जो बाद में दिया रहेगा वो हो जाएगा बी का वैल्यू। समझ पा रहे हैं? तो अब यहाँ से यूज करके एफ ए का मान निकालना है। एफ ए का मान है ए के जगह पे माइनस चार, तो एफ माइनस चार निकालना है। तो एफ एक्स का वैल्यू में एक्स के जगह पे हम माइनस चार रख देंगे तो जितना आएगा। फिर वैसा ही एफ बी निकालना है, तो बी का मान कितना, दो। तो जहाँ जहाँ एफ एक्स था, एक्स था, वहाँ पे टू, टू रखना है, तो यहाँ पे टू रख दिए, कितना आया, जीरो। अगर मान लिया जाए कि यहाँ एफ ए और एफ बी अगर दोनों का इक्वल आता है तभी आगे का काम करना है। अगर मान लिया जाए कि यहाँ आता जीरो और यहाँ आता एक, तो अभी ये जो है F A does not equal F B हो जाता। तो अब जब ऐसा हो जाता तो यही लिख देते हैं it is not verified. क्या समझ रहे हैं? लेकिन यानी कि वहाँ पे बराबर होना चाहिए तभी हम दूसरा केस में आएंगे, दूसरा वाला जो मेथड है उसको अप्लाई करेंगे। लेकिन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि <coughs> यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि दोनों जो है इक्वल है, एफ ए का वैल्यू जीरो, एफ बी का भी वैल्यू जीरो। तो अगर दोनों इक्वल हो गया तभी हम बोलेंगे कि अगला मेथड, अगला मेथड क्या बोलता है कि एफ एक्स का जो वैल्यू है उसको एक बार डिफ्रेंसिएशन करो। तो आप इस एक बार डिफ्रेंसिएशन कर लीजिए। अब एक बार डिफ्रेंसिएशन यानी कि एफ डैश एक्स निकालिए। एफ डैश एक्स निकालने के बाद एक्स के जगह पे कितना रखना है, तो एक्स के जगह पे सी रखना है। तो यहाँ एक्स के जगह पे, एक मिनट, एक्स के जगह पे सी रखें तो यहाँ टू एक्स प्लस टू था एफ डैश एक्स का मान, तो एफ डैश सी का मान हो जाएगा टू सी प्लस टू। फिर एक फार्मूला का यूज करना है एफ डैश सी बराबर जीरो, तो इस फार्मूला का यूज करके सी का वैल्यू निकाल लीजिए और सी का वैल्यू जितना आता है उतना को फिर चेक कीजिए, ये बिलोंग्स टू पढ़ते हैं कि क्या मेरा जो इंटरवल दिया हुआ था उसके बीच में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर नहीं आएगा तो ऐसा साइन देकर उसको बीचों बीच काट देंगे, इसके जैसा, ठीक है, इसके जैसा।
लेकिन यहाँ पे तो आ रहा है, तो जब ये आएगा तभी वेरीफाइड होगा। मान लीजिए कि यहाँ तक में अगर नहीं आता, जैसे ये वाला, जैसे टू जो है पाँच और सात के बीच में नहीं आता, तो यहाँ अगर नहीं आता तब यहाँ पे लिखते it is not verified Rolle's theorem. तो समझ पा रहे होंगे कि आप Rolles theorem को कैसे सॉल्यूशन करना है। चलिए दिखाते हैं कुछ क्वेश्चंस बुक का कि आपको कैसे करना है। देख पा रहे होंगे ये एक्सरसाइज 5.8 है और 5.8 का पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, verify Rolle's theorem for the function f x का वैल्यू दिया था और इंटरवल दिया है, देखिए माइनस फोर से लेकर टू तक। तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्यूशन कर दिए हैं, ठीक है। यानी कि जो हम लोगों का एक्सरसाइज 5.8 का जो क्वेश्चन है यू बोले तो हम लोग इसको कर लिए अभी अभी जस्ट एग्जाम्पल में है, verify Rolle's theorem for the function, यानी इसको वेरीफाई करना है। तो इस क्वेश्चन को हम लोग अभी अभी तुरंत सीखे हैं, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एग्जामिन द Rolles theorem. देखिए पहला और दूसरा सवाल जो है वो Rolles theorem पे है, दिख पा रहा हो ना, Rolles theorem Rolles theorem लिखा है। लेकिन जैसे ही तीसरा क्वेश्चन से आगे आएंगे तो यहाँ पे बोल रहा है कि मीन वैल्यू थ्योरम। तो एक और थ्योरम होता है, मतलब कि एक्सरसाइज 5.8 में जैसा कि हम लोग अभी पढ़े कि दो तरह का थ्योरम होता है, एक Rolles theorem होता है और एक मीन वैल्यू थ्योरम होता है। देखिए ये लिखा हुआ है ना मीन वैल्यू थ्योरम। तो ये मीन वैल्यू थ्योरम का मतलब क्या होता है, तो इसको कैसे हम लोग निकालते हैं कि मीन वैल्यू थ्योरम क्या होता है। जैसे कि अभी Rolles theorem पढ़े वैसा ही एक थ्योरम, थ्योरम का नाम है रॉल, वेरीफ-, मीन वैल्यू थ्योरम, उसको हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन फिलहाल Rolles theorem का जो क्वेश्चन है 5.8 में, वो कौन कौन सा क्वेश्चन है, तो only first and second question है Rolles theorem पे। तो हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को कर लिए हैं एक्सरसाइज 5.8 का। चलिए सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं, क्या बोल रहा है, examine if Rolle's theorem is applicable to any of the following function, you say something about converse of Rolle's theorem from this example. यानी बोला जा रहा है कि इस तीनों एग्जाम्पल में दिया हुआ है फर्स्ट सेकेंड थर्ड, आपको चेकआउट करना है कि कहाँ पे Rolles theorem verify कर रहा है, यानी कि किस कंडीशन में Rolles theorem जो है अप्लीकेबल है, ठीक है। तो इसको हम लोगों को करना है। तो इसको करने के लिए Rolles theorem को सबसे पहले आप x का, एफ एक्स का वैल्यू दिया है क्या, x, और कितना कितना के बीच में, 5 और 9 के बीच में। तो चलिए जरा हम लोग देखते हैं दूसरा के क्वेश्चन को पहला समझते हैं। दूसरा के पहला में समझते हैं, गिवन है हमें एफ एक्स का वैल्यू क्या दिया है, एफ एक्स का वैल्यू एक्स दिया है और इंटरवल दिया है कितना कितना, तो इंटरवल आप देख पा रहे होंगे 5 से लेकर 9 तक के बीच में दिया है, ठीक है।
अच्छा, फिर क्या करना है, सबसे पहले तो एफ ए का वैल्यू और एफ बी का वैल्यू निकालना है। तो यहाँ से एफ सबसे पहले लिखिएगा कि हियर ए का वैल्यू कितना हुआ, तो जो सबसे पहले वैल्यू दिया रहता है तो वो होता है ए का वैल्यू, तो ए का वैल्यू हो गया पाँच, बी का वैल्यू कितना हो गया, तो बी का वैल्यू हो गया नाइन, ठीक है। अब आप यहाँ से एफ ए का वैल्यू निकालिए, तो एफ ए का वैल्यू निकालिएगा तो एफ ए के जगह पे पाँच रखिएगा, तो एफ एक्स का मतलब सवाल में दिया एक्स, तो यहाँ सिर्फ हो जाएगा पाँच, ठीक है। और एफ बी का वैल्यू निकालना है तो एफ बी का वैल्यू कितना, तो बी का वैल्यू नाइन है, तो यहाँ नाइन रखिएगा तो क्या बनेगा, एफ बी का वैल्यू नाइन, तो यहाँ हो जाएगा नाइन। और हम लोग जानते हैं ना जी I F के बारे में पढ़े हैं कि अगर उसके अंदर प्लस रहेगा तब पर भी और माइनस रहेगा तब पर भी वही होता है। जैसे अगर मान लिया जाए कि जी I F के अंदर माइनस अगर एट रहता तब पर भी प्लस में एट रहता, अगर एट प्लस में भी होगा तब पर भी एट ही बाहर आता है। इसको पढ़ते हैं हम लोग जी I F, ठीक है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। अब ये हम लोग पढ़े थे फाइव पॉइंट शायद टू या थ्री में, ठीक है, ये ऐसा यूज हुआ था। तो यहाँ से आप देख पा रहे होंगे पाँच है तो ये पाँच का पाँच निकलेगा और ये आठ का नौ का नौ निकलेगा। तो यहाँ से तो दोनों अनइक्वल हो गया। हम, हम लोग को Rolles theorem में क्या सीखे कि एफ ए का वैल्यू एफ बी के वैल्यू के क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कोई बराबर नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए जी I F का मतलब समझिए, ये चीज़ हम लोग पहले पढ़े हैं कि अगर अंदर में अगर माइनस रहेगा तब पर भी उसका जी I F कितना होगा, प्लस, और आठ, जैसे मान लिया कि तेरह या चौदह का जी I F कितना होगा तो चौदह का चौदह हो जाता है, यानी पूरा पूरा नंबर का जो जी I F होता है वो पूरा ही होता है। तो यहाँ पे लिखेगा here F A does not equal F B, ठीक है, दोनों इक्वल नहीं है, so it is not verify Rolle's theorem, ये Rolles theorem को वेरीफाई नहीं कर रहा है। वैसे ही आप पहला के बाद दूसरा क्वेश्चन देखिएगा तो ये भी बोल रहा है एफ एक्स, ठीक है, कब, तो माइनस टू से लेकर टू के बीच में। तो यहाँ पे आप वैसा ही, यहाँ पे तो आप निकालिएगा तो एफ ए और एफ ए का एफ बी का वैल्यू दोनों का इक्वल आ जाएगा, तो टू टू आ जाएगा। तो आप आगे का काम कीजिए, यानी कि अब आपको क्या करना है, आपको हम दूसरा का दूसरा क्वेश्चन और दूसरा का तीसरा क्वेश्चन देख पा रहे होंगे क्वेश्चन अच्छा से। यहाँ पे एफ एक्स का value x square minus one है और वन और टू का इंटरवल दिया हुआ है, तो आप वन दूसरा का दूसरा और दूसरा का तीसरा, ये वाला क्वेश्चन, दूसरा का दूसरा और दूसरा का तीसरा, ये दोनों क्वेश्चन को आपको Rolles theorem को वेरीफाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है, आप प्लीज़ इसको ज़रूर बनाकर सेंड कीजिए। तो आज हम लोग सिर्फ Rolles theorem को पढ़ें, अब अगले दिन हम लोग पढ़ेंगे एल एम वी टी के बारे में। एल एम वी टी का मतलब होता है लैग्रेंज मीन वैल्यू थ्योरम, तो इसके बारे में हम लोग अगले दिन डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।